आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके किसी एंड्रॉयड फ़ोन में फेसबुक ऐप ओपन नहीं हो रहा है या फिर आपके फ़ोन में फेसबुक ऐप नहीं चल रहा है तो ये प्रॉब्लम अपने फ़ोन में ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में आने के बाद अब नीचे आ जाइए। नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर ये मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। हमारे फ़ोन में जैसे कि ये मैनेज ऐप्स के नाम से आ रहा है तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए, नीचे स्क्रॉल करने पर आएगा इस तरीके से फेसबुक, तो फेसबुक पे आप क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा पेज आएगा, या फिर यहाँ पे आने के लिए फेसबुक के आइकन पे दो से तीन सेकंड प्रेस करिए। उसके बाद ये ऐप इन्फो आएगा, तो ऐप इन्फो पे क्लिक करिए और इस तरीके से आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे अब आने के बाद नीचे आएगा ये फोर्स स्टॉप, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ओके पे क्लिक करिए। ये करने के बाद अब ऊपर आएगा ये स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज, तो इस पर क्लिक करिए। नीचे आएगा ये क्लियर डेटा, तो क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए। उसके बाद ओके पे नीचे क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर फेसबुक से फ़ोटो वीडियो कुछ डिलीट नहीं होती है, बस फेसबुक आपका अकाउंट लॉग आउट हो जाता है, यानी कि आईडी लॉग आउट हो जाती है। तो फेसबुक में आपको आईडी पासवर्ड एंटर करके फिर से लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये क्लियर डेटा करने के बाद आप बैक आ जाइए। उसके बाद आप अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर ओपन करिए। उसके बाद अब ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए और फेसबुक सर्च करिए। उसके बाद चेक करिए अगर फेसबुक में कोई अपडेट आया है तो यहाँ से इसे अपडेट करिए। अगर अपडेट नहीं आया है तो यहाँ से आप बाहर आ जाइए। उसके बाद अब अपने फ़ोन को बंद करके चालू करिए या फिर एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। और ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अब अपने फ़ोन में चेक करिए Facebook Open Nahi Ho Raha Hai. तो अब इसे ओपन करने के बाद अपने अकाउंट को लॉगिन करिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अब हमारे फ़ोन में फेसबुक चल रहा है। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन में इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।